Hi everyone, welcome again in KBC KESHAV BHANU CLASSES में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे आप सब? उम्मीद कर रहा हूं, दुआ कर रहा हूं बहुत बेहतरीन होंगे और हमारी इस 12 घंटे की तैयारी में आप पूरा पूरा एकदम फायदा ले रहे होंगे। चलिए साहब स्टार्ट करते हैं। अब क्लास जो है साइंस की है। ये महत्वपूर्ण क्वेश्चंस की पीडीएफ मैं आपको वापस एक बार बता देता हूं, सत्तर एक सौ अड़तालीस इकतीस चार सौ तिरसठ इस नंबर पे आप व्हाट्सएप कीजिएगा। आपको लगभग लगभग हिंदी इंग्लिश इन सबको छोड़ छुड़ा के जो इंपॉर्टेंट नोट्स हैं और प्रैक्टिस क्वेश्चन है वो आपको मिल जाएंगे। लास्ट में जाते जाते इंपॉर्टेंट नोट्स जरूर देख जाना साहब, बहुत काम आने वाले हैं। तो देख सकते हो, परंतु वो फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं है, उसके लिए आपको ट्वेंटी रुपीज पे करने पड़ेंगे। तो मात्र ट्वेंटी रुपीज पे करके आप वो चीजें ले सकते हो। आपको पहले बता दिया जाएगा क्या क्या आपको मिलेगा, तो अगर आप इच्छुक हो तो जरूर जाइएगा। यहां हम स्टार्ट कर रहे हैं विज्ञान के अति महत्वपूर्ण प्रश्न। साहब प्रश्न करा रहा हूं, हर क्वेश्चन के साथ आपको नई नई चीजें सीखने को मिलेंगी, तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, फटाफट आप देखिएगा। पहला क्वेश्चन देखिए, एलिसा, एलिसा जो परीक्षण होता है, है ना, एड्स के लिए होता है, ठीक है साहब। एलिसा एड्स का टेस्ट है। इसमें जो ई है, ई इसका पूर्ण रूप बताना है। ई का मतलब क्या होता है? वो होता है एंजाइम, ठीक है साहब। फटाफट चलते हैं एंजाइम। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, निम्न में से कौन सा तत्व उपधातु है? उपधातु है साहब, उपधातु साहब है जर्मेनियम, सिलिकॉन, जर्मेनियम, ये सब क्या है? उपधातु है, है ना। ये जो उपधातु होती है वो बहुत सारी आ, मतलब चिपों और में सब में होती है यूज। चंद्रमा पर एक लोलक की समय अवधि पृथ्वी के पर इसके समय अवधि से क्या हो जाएंगी? ध्यान रखना, ये हो जाएंगी, बढ़ जाएंगी, क्योंकि जी का मान पृथ्वी पर जी है तो वहां जी बाई सिक्स हो जाता है, ठीक है साहब, इसलिए वो चेंज हो जाती है। चलें थोड़ा सा इधर ले लेते हैं, सात सात में छह के तीन के बाद चार यहाँ है। ग्लूकोन हार्मोन्स, ग्लूकेगॉन हार्मोन्स निम्नलिखित में से कहां से स्रावित होता है? तो ग्लूकेगोन जो हार्मोन है साहब वो फटाफट बताता हूं, अग्नाशय में स्रावित होता है। निम्नलिखित में से कौन सा नियम वायु के तापमान व आयतन के मध्य सीधा संबंध है, है ना। वायु का तापमान T और V के मध्य संबंध है, P V R, P V बराबर N R T, N R T साहब, ठीक है साहब। T और V के मध्य जो संबंध है, तो आपको पता चलना चाहिए, जो आपको ध्यान में रखना है, इसके मध्य जो सीधा संबंध है वो देता कौन है? वो है साहब आपका चार्ल्स का नियम, है ना। चार्ल्स का नियम, चार्ल्स का नियम जो होता है वो आपका संबंध देता है किसमें? V और T में, है ना। T, V upon T, है ना, V upon T ये कांस्टेंट बराबर होगा V one upon T one बराबर V two बराबर T to. ये कब? जब प्रेशर कांस्टेंट हो, ठीक है साहब। बॉयल्स का नियम, जब बॉयल मतलब गर्म कर रहे हो, गर्म कर रहे हो तो क्या टेम्परेचर कांस्टेंट हो तो P समानुपाती PV will be constant, तो ये संबंध भी आपको पता होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन कीजिए, फटाफट कीजिए साहब, समय कम है, जाते जाते ये क्वेश्चन देख के जाने। निम्नलिखित में से विचार कीजिए, पारा एकमात्र अधातु है जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होता है। ठीक है साहब, आपको बताना है कौन सा सही है। ठीक है, तो एकमात्र द्रव नहीं है, एकमात्र अधातु नहीं है, इसके अलावा भी होते हैं। चलें साहब, इसका हिमांक माइनस उनचालीस डिग्री सेंटीग्रेड और क्वथनांक इतना होता है, तीन सौ सत्तावन डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो सिक्स का जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर सिक्स का वो हो जाएगा साहब, सॉरी वो है केवल सेकंड, बी आपका आंसर हो जाएगा। सेकंड सही है साहब, इसका हिमांक ये कितना कितने होते हैं, तो एकमात्र अधातु नहीं है। ठीक है साहब, चलिए सौ वाट का, सौ वाट वाले बल्ब, दस बल्ब प्रतिदिन एक घंटा जलते हैं तो प्रतिदिन विद्युत का उपभोग कितना होगा? अरे वाह, सौ वाट के जल रहे हैं साहब, दस बल्ब जल रहे हैं साहब, कितने घंटे चल रहे हैं? के डब्ल्यू एच, ये आपको किलो वाट आवर, यही तो होता है यूनिट, जिसे आप यूनिट कहते हैं। किलो यानी कितने वाट, यानी किलो वाट, किलो वाट कितना है साहब? किलो वाट है दस है, वाट के हैं दस हजार वाट है, इंटू दस, और ये किलो वाट चाहिए, ये तो वाट है, बट्टे में कर दो हजार। अब आगे बात हम इसकी करते हैं। अब देखो साहब, अब देखो क्या है आगे कहानी। आगे है किलो वाट तो बन गया, बटा हजार कर दिया, आवर, आवर घंटे कितने, एक ही है, तो ये दो जीरो से दो जीरो कट गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया, ये किलो वाट आवर को ही क्या कहा जाता है, यूनिट कहा जाता है। तो कितना आ गया, एक यूनिट, एक यूनिट मानेगा। अरे एक बार पिछला क्वेश्चन देखिए, एकमात्र अधातु, अरे अधातु नहीं है पारा, पारा तो धातु है साहब, अधातु नहीं है, इसलिए ये गलत हो गया साहब। ठीक है, अधातु से याद आ गया मैंने तो, पारा अधातु नहीं है। वैसे अधातु कौन सी होती है जो कमरे पे लिक्विड होती है, ब्रोमीन, ब्रोमीन होती है। ठीक है साहब, ये भी ध्यान रखना, पारा तो धातु है। ठीक है, एकमात्र धातु है जो कि आपके टेम्परेचर पे वो होता है। अधातु देख के थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए थे। ठीक है, तो देख लीजिएगा। <coughs> ताप की वृद्धि से प्रत्यावस्था मापों के मान, प्रत्यावस्थ माप है ना आपके, प्रत्यावस्थी माप है, है ना, एल एरिया और ये सब, ये क्या होते हैं, इनका मान घटता है, बढ़ता है या नियत रहते हैं, तो ध्यान रखना घटता है। प्रेशर कुकर में भोजन जल्दी पकता है, क्यों साहब? प्रेशर कुकर में भोजन इसलिए जल्दी पकता है क्योंकि पानी का क्वथनांक बढ़ जाता है उसमें, प्रेशर बढ़ाने के कारण। हाइड्रोजन से भरा रबड़ का गुब्बारा वायु में ऊपर जाकर फट जाएगा, इसका कारण क्या है? वायु में ऊपर जाके क्यों बढ़, वायु में ऊपर जाके क्यों फट जाता है? क्योंकि वायु दाब घट जाता है। वायु दाब घट गया तो अंदर का दाब बढ़ गया गुब्बारे के अंदर का, तो वो फट जाता है। उष्मा प्रवाह निम्नलिखित में से किस अंतर का परिणाम है? उष्मा क्यों प्रवाह होती है? क्योंकि तापमान में परिवर्तन है, अधिक तापमान से कम तापमान नहीं, कम से अधिक की तरफ बहती है।
एक बंद पात्र को आरंभ में खाली किया जाता है, तब उसके एक समान दर पर वाष्प भरी जाती है तो पात्र में दबाव। देखो साहब, एक बंद पात्र है, आरंभ में उसको खाली कर लिया, तब उसमें एक समान दर पर, है ना, एक तरफ खाली कर रहे हैं और उस तरफ वाष्प भर रहे हैं, ठीक है साहब। तो दबाव जो होगा वो आपको बताना है क्या होगा। तो पहले तो साहब जो दबाव है वो बढ़ेगा और फिर स्थिर हो जाएगा, एक बार तो बढ़ेगा फिर स्थिर हो जाएगा। तापमान को कितना कम कर दें कि सभी गैसों का आयतन शून्य हो जाए। साहब सभी गैसों का आयतन जो शून्य होता है वो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पे होता है, यानी जीरो केल्विन पर, जिसे परम शून्य ताप भी कहते हैं, ठीक है साहब। आधुनिक मनुष्य का हाल का पूर्वज है, आधुनिक मनुष्य का हाल का पूर्वज कौन है? वो है कोग्रेमेग्रान मनुष्य। किस खनिज से रेडियम प्राप्त होता है? रेडियम कौन से खनिज से प्राप्त होता है? वो पिच ब्लेड, ब्लेडल, ब्लेड, ब्लेंड से प्राप्त होता है। जड़ मानवता निम्न ग्रंथि के अल्प स्राव से होता है। तो ये रोग साहब जल जड़ मानवता है वो कौन से अल्प जो है अल्प स्राव से होता है, वो ध्यान रखना थायराइड के कारण होता है, ठीक है साहब। <coughs> कार्बनिक यौगिकों को, चलें साहब पढ़े आप अगला क्वेश्चन देखें। कार्बनिक यौगिकों को रासायनिक गुण प्रदान करने वाला समूह है। कार्बनिक यौगिकों को रासायनिक गुण प्रदान करने वाला जो समूह है वो साहब और कोई नहीं, वो है क्रियाशील समूह। परमाणु बम किस पर आधारित है? परमाणु जो बम है वो आधारित है नाभिक के विखंडन पर। संलयन पे कौन सा है? हाइड्रोजन बम, ठीक है साहब। अतिचालकता के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। अतिचालकता किसी पदार्थ के विद्युत प्रतिरोध से संबंधित है। इसकी खोज 1911 में के लिप्थ जोन्स ने की थी। तो ये आपके दोनों में से कथन सही कौन से हैं? तो ये दोनों ही सही है। बीस पे चलाए, आकाश नीला होता है। क्यों साहब आकाश नीला क्यों होता है? क्योंकि आपको पता है लघु तरंग दीर्घ तरंगों की अपेक्षा वायुमंडल में अधिक प्रकीर्णन दिखाती है। इस कारण जो है आपको विबग्योर से आपको पता ही है, है ना। <coughs> तो लघु जो तरंगे हैं वो अधिक प्रकीर्णन दिखाती है, तो अधिक फैलाव के कारण नीला रंग, नीला रंग वाला ज्यादा आपको दिखता है, ठीक है साहब। चलें आगे 21 पे चलते हैं। एक सामान्य शुष्क सेल विद्युत अपघटन होता है, उसमें किसका विद्युत अपघटन होता है? तो अमोनियम क्लोराइड का होता है, ठीक है साहब। निम्न में से कौन सही है? टांका तार लिड और टीन से बना होता है, स्टेनलेस स्टील, आयरन, निकल और क्रोमियम से बना होता है। इनमें से कौन सा सही है? सोल्डर है वो टिन और लेड से बना होता है। तो मैंने एक शॉर्ट क्लास डाली थी, उसमें इन सब के बारे में आपको बताया था। अगर वो शॉर्ट क्लास जिन जिन ने देखी होंगी वो बता पाएंगे कि ये तीनों सभी सही है, ठीक है। इस्पात के संदर्भ में बताए, इस्पात में जो कार्बन होता है ना, कार्बन प्रतिशत पॉइंट एक से लेके दो के बीच में ही होता है, ठीक है।
एनकोना और गुजरी कौन किसकी नस्ल है? एनकोना और गुजरी और किसी की नहीं, मुर्गी की नस्ल से। क्लोरोफॉर्म का आईयूपीसी नाम, क्लोरोफॉर्म का आईयूपीसी नाम ध्यान रखना साहब ट्राइक्लोरोमीथेन है। कुकुरबिटा में सवन पुल होते हैं, तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, बाइकोलेटरल। ठीक है, मानव शरीर में रक्त परीक्षण का सही अनुक्रम है, रक्त परीक्षण का सही अनुक्रम देखिएगा, वो आपको देखना है, आपके सामने ऑप्शन है, दो मिनट लगेंगे, आप देखें, अपना आंसर सोचें, फिर चेक कीजिएगा। दाया अलिंद, ठीक है साहब, फिर दाया नीले, फेफड़ा और बाया अलिंद, ये आपका सही परिसंचरण का अनुक्रम है। आपसे पूछा गया है क्विटेकर में पांच जगत वर्गीकरण में एक कोशिकीय केंद्रक जीवों को किसमें रखा गया है? वो रखा गया है मोनेरा में। निम्न में से कौन सा कार्बनिक यौगिक है? कार्बनिक यौगिक कौन सा है? जल, अमोनियम क्लोराइड, क्लोरोफॉर्म और या फिर अमोनियम क्लोराइड। ठीक है, सोडियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड, जल नहीं, क्लोरोफ्लोर, क्लोरोफॉर्म एक कार्बन है, कार्बनिक यौगिक जिसमें कार्बन हो। प्रति मिश्र मिश्र धातु इस्पात में क्रोमियम होता है जो जंग के प्रति अवरोध का कार्य करता है, इसे किस नाम से जाना जाता है? इसे जब नाम जाना जाता है स्टेनलेस स्टील इसको कहा जाता है। पीएन का पूरा नाम क्या है? जो पीएन है उसका पूरा नाम है पेरोक्सी एसिटाइल नाइट्रेन। फुलरिन किसका अपरूप है? एकदम सिंपल है, फुलरिन किसका अपरूप है? कार्बन का अपरूप है। पार्थेनियम एक है, पार्थेनियम क्या है साहब? एक तरह का खपर, खरप, सॉरी, खरपतवार है। ठीक है साहब। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? एल्केन संतृप्त यौगिक है तथा इनका सामान्य सूत्र सी एन, एन नीचे है, H two N plus two होता है। तो बताइए इसके बारे में, इसके उदाहरण प्रोपेन और ब्यूटेन आदि है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, कर सकते हैं आप। चौंतीस का जो राइट आंसर है फटाफट आप बता दें। इसका जो आंसर है वो है सी, दोनों ही सही है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का क्रिस्टलीय अपरूप नहीं है? क्रिस्टलीय अपरूप नहीं है सर। ठीक है साहब, क्रिस्टलीय अपरूप कौन सा नहीं है? तो वो है कोयला, ग्रेफाइट, हीरा और फुलरीन। तो क्रिस्टलीय होते हैं कोयला, कोल, ये सब क्या होते हैं? अक्रिस्टलीय होते हैं। विटामिन सी के संदर्भ में कौन से कथन आपको विचार करें, सही कौन कौन सा है? इसका रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल होता है तथा सबसे उत्तम स्रोत इसका आंवला है। अति उत्तम बताएं साहब, छत्तीस का ये सही है साहब। जल में घुलनशील है, हाँ साहब, इसकी कमी से इसका भी रोग होता है। कितने सारे क्वेश्चन एक साथ हो गए आपके, है ना, इसीलिए ये क्वेश्चन दिए गए, दोनों ही सही है।
आइंस्टीन को निम्न में से किस सिद्धांत के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो जो आइंस्टीन को जो नोबेल पुरस्कार मिला है साहब, वो किसके लिए मिला गया है? वो ध्यान रखना, प्रकाश विद्युत के सिद्धांत के लिए दिया गया है। ठीक है साहब, चलें आगे, इधर चलें। निम्नलिखित विद्युत चुंबकीय विकिरणों में से किसकी ऊर्जा अधिकतम है? ऊर्जा अधिकतम पूछिए साहब, तो ऊर्जा अधिकतम एक्सरेज की है। तरंग दैर्ध्य उल्टा हो जाएगा, है ना। पशुओं को दिया जाने वाला कौन सा दर्द निवारक भारत में गिद्धों को लगभग विलुप्त करने के लिए उत्तरदायी है? ऐसा कौन सा दर्द निवारक दे, दे रहे हैं जिसके कारण गिद्ध विलुप्त हो रहे हैं भारत में? वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, डिक्लोफेनिक। ठीक है साहब। सेब के संबंध में आ, सेब के सुगंध मुख्यतः इनमें से किस एक के कारण होती है? जो सेब की सुगंध होती है वो और किसी के कारण नहीं, इथेन के कारण होती है। मानव शरीर में निम्नलिखित हार्मोन में से कौन सा रक्त कैल्शियम और फॉस्फेट को विनियमित करता है? कौन सा हार्मोन इनको विनियमित करता है? तो ध्यान रखना साहब, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो है पैराथायराइड हार्मोन। ठीक है साहब, पैराथायराइड हार्मोन। चलें आगे। किण्वन का अंतिम उत्पाद जब शर्करा कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है तो किण्वन का जो अंतिम उत्पाद है वो साहब है आपका अल्कोहल व CO2। निम्न में से किस ऊतक में कठोर कोशिका भित्ति पाई जाती है? कौन से ऊतक में कठोर कोशिका अपने भित्ति है वो पाई जाती है? वो ध्यान रखना साहब, आपको ध्यान में रखना चाहिए, वो है बी, ऑप्शन नंबर बी। चले चौवालीस देखें, हरित गृह प्रभाव क्या है? हरित गृह प्रभाव और कुछ नहीं है, वैश्विक ताप में वृद्धि है। मनुष्य में पैरा पैराथॉर्मोन की कमी से कौन सा रोग होता है? वो रोग होता है साहब, फटाफट मैं आपको बता देता हूं, ऑप्शन नंबर बी हाइपोकैल्सीमिया। जीन अवस्थित होते हैं, जीन अवस्थित होते हैं गुणसूत्र में, माइटोकॉन्ड्रिया में, या फिर अपने हरित लवकों में या राइबोसोम में, तो वो होते हैं गुणसूत्रों में। ठीक है साहब, हमने बता दिया। और रुधिर वर्ग वाले व्यक्ति को शवदाता क्यों माना जाता है? क्योंकि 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 उसके रुधिर में प्रतिरक्षी अनुपस्थित होते हैं। ठीक है साहब। अनुवांशिक रोग है, अनुवांशिक रोग कौन कौन से हैं साहब? ये सारे अनुवांशिक है, ध्यान रखना। फिनाइल कीटोन्यूरिया, थैलीसीमिया, हीमोफीलिया, एल्बिनिज्म, ये सब आपके क्या है? अनुवांशिक रोग है। निम्न में से कौन उत्तक का एक उदाहरण है? उत्तक का कौन उदाहरण है? तो ध्यान रखना, रक्त एक उत्तक का उदाहरण है। ग्रेफीन क्या है? बहुत बार पूछा गया है, नैनो प्रतिरूप है साहब कार्बन का। ठीक है साहब। अगला जो है, अब वापस हमने 50 क्वेश्चन के बाद वापस 50 क्वेश्चन से स्टार्ट कर रहे हैं, तो ये थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा।
तो देखिए साहब अगला जो क्वेश्चन है, थोड़ी सी आवाज हाँ आ रहा आ रही है क्या, सही आ रही होंगी अब, है ना। तो देखिए साहब अगला जो क्वेश्चन है फटाफट देख लें। आ, जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है उसका अन्य नाम क्या है? उसे साहब आपने म्यूरिक एसिटिक एटिक म्यूरेटिक अम्ल भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं वह आप पढ़े फटाफट, आप अपने माइंड पे लगाएं, थोड़ा सा सोचें। तो देखिए साहब नहीं है। दालों में प्रोटीन की प्रचुर मात्रा होती है, विटामिन ए का संबंध दूध सही है, अनाज कार्बोहाइड्रेट के अत्यंत अल्प स्रोत है, ऐसा नहीं है, अनाज में तो कार्बोहाइड्रेट होता ही है, चावल हो, अपना जो रोटी खाते हैं वो सब, तो ये आपका गलत हो गया, तो आंसर आपका यही हो जाएगा। ठीक है, निम्न में से किसे वर्गीकी का वर्गीकी का पितामह कहा जाता है? तो वर्गीकी के जो पिताजी हैं वो और कोई नहीं, लीनियस है, लीनियस है। ठीक है साहब। टीएमवी किससे संबंधित है? टीएमवी पौधों में होने वाला रोग है, जो वायरस जनित रोगों, उसमें जो वायरस है, है ना, वायरस होने वाला तंबाकू मजेको वायरस है ना, तो ये किससे रिलेटेड है? विषाणु से रिलेटेड है। ठीक है साहब। बिक्कन प्रकाश के रूप में निष्क्रिय गैस है, बिक्कन प्रकाश के रूप में निष्क्रिय गैस कौन सी है? तो वो साहब आपकी कौन सी है? देखें आ, ये कौन सी, क्रिप्टॉन, इधर देखें हीलियम, आर्गन और या नियोन, तो साहब वो है नियोन, नियोन है। ठीक है साहब। मस्तिष्क, इसीलिए वो नियोन के चमकीले वो उसे बनाते हैं ना, आपको पता होगा। मस्तिष्क का मुख्य सोचने वाला भाग कौन सा है? मुख्य जो सोचने वाला है जिस पे आप सोचते हो वो भाग कौन सा है? वो है अग्र मस्तिष्क, अग्र मस्तिष्क। ठीक है साहब। नारियल का पानी किसका उदाहरण है? नारियल का पानी और कुछ नहीं है साहब, विकृत तरल एड्रोस्पर्म का उदाहरण है। एड्स से संबंधित कथनों को चुने और आपको देखना है क्या उसका सही है, है ना। एड्स का पूर्ण रूप एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम सही है साहब। एक विषाणु रोग है, एचआईवी इसके विषाणु का नाम है। और जो रोग की जांच के लिए western blot test, western blot test किया जाता है क्या? हाँ साहब किया जाता है। तो तीनों के तीनों ही क्या है, सही है। ठीक है साहब। एक कुली पांच किलोग्राम ट्रक अपने ट्रंक अपने सिर पर रखकर प्लेटफॉर्म पर खड़ा है, तो उसके द्वारा किया गया कार्य आपसे पूछा गया है। भाई साहब आप बहुत सारे चीजें लगाते हो, करते हो, आपको बस ये ध्यान रखना है खड़ा है वो, और अगर फोर्स इधर लग रहा है, है ना, फोर्स तो नीचे लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट इस तरफ है, वैसे भी खड़ा ही है वो, खड़ा है तो कोई कार्य नहीं कर रहा, डिस्प्लेसमेंट नहीं है, तो वर्क क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। ठीक है, डिस्प्लेसमेंट डिस्प्लेसमेंट नहीं है तो जीरो हो गया। ठीक है साहब। कौन सा गलत है आपको बताना है, गलत वाला बताना है साहब, गलत वाला बताना है। विडॉल टेस्ट टाइफाइड नहीं साहब, वेस्टर्न स्टेनल परीक्षण प्लेग, ये आपको बताने हैं कौन सा मिलान गलत है, तो ये भी गलत हो गया साहब। तो देखिए साहब सही क्या है ये भी जान ले थोड़ा सा।
अरे हाँ, अपन को ये बताना है ना, गलत, गलत तो ना ही एक है ना ही दो है, हमें तो अच्छा सत्य देख लिया था हमने। तो साहब देखिएगा वापस चेक करें, जो विडाल परीक्षण है वो टाइफाइड के लिए ही है और वेस्टर्न स्टेन परीक्षण प्लेग के लिए ही है। तो गलत कौन सा है, ना ही एक है ना ही दो है। ठीक है साहब, चलें अगला क्वेश्चन देखें। फिलोसोफर फूल यशद पुष्प का रासायनिक दृष्टि से क्या है, ये साहब आपको ध्यान रखना है, जिंक ऑक्साइड है ना। फिलोसोफर वूल क्या है, रासायनिक दृष्टि से जिंक ऑक्साइड है। विटामिनों पर विचार कीजिए, जल में विलय कौन कौन है, जल में विलय आपको बताना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान रखना ये सारे के सारे जल में विलय हैं, नियासिन, पिरिडॉक्सिन, थाइमिन और राइबो, राइबोफ्लेविन। ठीक है साहब, चलिए इधर देखें, मानव को जठर, जठर का छोटी आंत में खुलने वाला मुख कहलाता है। जठर का छोटी आंत में जो मुख खुलता है उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं पाइलोरस। ठीक है, आपको बताना है एमोक्सिसिलिन निम्न में का अर्ध कृत्रिम संसाधन है, तो आपका इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ए है पेनिसिलिन का। ठीक है साहब, 18 ग्राम पानी में क्या है, 18 ग्राम पानी यानी एच टू ओ वाटर, देखो ये 16 हो गया, 2 18 हो गया, टोटल 18 हो गया है ना। 18 ग्राम पानी में हाइड्रोजन के दो परमाणु है, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर आ जाएगा। ठीक है साहब, निम्न कथनों में से कौन सा कथन स्तनधारियों के लिए सही नहीं है? स्तनधारियों के लिए सही नहीं है, इनके हड्डी में चार तीन कोश होते हैं, नहीं साहब चार कोश है ना, तो ये आपका गलत हो गया। ठीक है, आगे देखिए, ब्रायोफाइटा प्रकाश संश्लेषी तो होते हैं परंतु इनमें संवहनी ऊतक और वास्तविक जड़ें नहीं होती है। इस विशेषता के कारण ये सदस्य किसके होते हैं, ये सदस्य किसके होते हैं बताएं फटाफट, ये होते हैं शैवाल के सदस्य। ठीक है साहब, एक जैसे उन जैसे हम मान सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित हार्मोन में किस एक में पेप्टाइड है ना, पेप्टाइड श्रृंखला होती है, तो वो ध्यान रखना किसमें होती है, इंसुलिन में होती है। राइजोबियम एक किसका एक प्रकार है, राइजोबियम और कुछ नहीं है साहब, एक सहजीवी जीवाणु है, बैक्टीरिया का एक प्रकार है। पौधे के किस भाग को केसर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, तो जो केसर है वो साहब क्या है, वर्तिका या वर्तिकांग। ठीक है साहब, ग्रेव का रोग किस कारण होता है, जो ग्रेव का रोग है वो किस कारण होता है, तो वो आपको पता ही है, थायराइड की अति सक्रियता के कारण ही होता है। चलिए इधर देखें साहब, इलेक्ट्रॉनिक में सोल्डरन प्रक्रिया में सोल्डर के रूप में प्रयोग किया जाने वाला जो सोल्डर होता है वो किसका बना होता है, सोल्डर और किसी का नहीं है, टिन का बना होता है। आर्कियोप्टेरिक्स का जीवाश्म किसकी उत्पत्ति का प्रमाण को निरूपित करता है, ये उत्पत्ति करता है सरीसृपों के पक्षी, सरीसृपों से पक्षी कर। <coughs> कौन सा विटामिन है, विटामिन है साहब, विटामिन कौन सा है, folic acid, folic acid vitamin है। ठीक है साहब, मायोपिया के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? एक ऐसी स्थिति जिसमें पास की वस्तुएं नहीं दिखाई देती है लेकिन दूर की वस्तु साफ दिखाई देती है। फिर इधर देखें, निकट दृष्टि मायोपिया जो है किम को अवतल लेंस के प्रयोग द्वारा सुधारा जा सकता है। कौन सा कथन सही है? केवल दो, केवल नंबर दो, केवल दो सही है। ठीक है साहब। सहसंयोजक यौगिक के क्रिस्टलों में सदैव होते हैं। सहसंयोजक किस यौगिक के क्रिस्टलों में सदैव क्या मिलता है आपको? वो मिलता है परमाणु की संरचनात्मक इकाइयों के रूप में होते हैं। ठीक है साहब। निम्नलिखित जीवाणु में से कौन सा एक मृदा उर्वरता को उत्पन्न करने में मदद करता है? वो है साहब राइजोबियम। ठीक है साहब, आसान सा क्वेश्चन है। रोग है और कारक है, तो ये आपके सामने रोग है और इनके कारक हैं, देखने हैं आपको, सुमेलित करना है। जो ए है वो सॉरी फाइलेरिया है, वो सूत्र कमी के कारण है। इन्फ्लुएंजा आपको पता है विषाणु के कारण होता है। गोल कर्मी ये जो है ये कवक के कारण होता है और टाइफाइड जीवाणु के कारण होता है। ठीक है साहब, इस हिसाब से आप देख लेना। आगे देखें, उधर से लगा मानव का शरीर, ये तो हमने अभी देखा था। हाँ, उधर से लगा मानव अंत का लघु का ऊपरी भाग क्या कहलाता है? वो कहलाता है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, मंदन को हम निम्नलिखित किस तरह परिभाषित करते हैं? मंदन कुछ नहीं है, ऋणात्मक त्वरण है। यदि कोई पिंड एक वर्त में एक समान गति से चाल कर रही है तो इस पे कोई कार्य नहीं हो रहा, त्वरण नहीं हो रहा, तो ध्यान रखना एक समान चाल से कर रही है तो इसका वेग एक समान है, त्वरण उत्पन्न नहीं हो रहा ऐसा नहीं है, त्वरण उत्पन्न होता है। जब भी वर्ताकार होता है तो अभिकेंद्रीय त्वरण लगता रहता है, है ना, तो इसका वेग एक समान होता है। ठीक है, चलिए, ये जो कॉर्टिस्टोन है क्या है? कॉर्टिस्टोन साहब एक तरह का हार्मोन है। ठीक है साहब, अधिकांश ईंधन कार्बनिक यौगिक जो होते हैं वो किसके साथ होते हैं? हाइड्रोजन के साथ होते हैं, है ना। सी और हाइड्रोजन दोनों के साथ जो बनते हैं वो सारे फिर ईंधन में लगभग कार्बन और हाइड्रोजन होते हैं। ठीक है साहब, चलिए अगला क्वेश्चन देखें। गुरुत्वीय त्वरण जी के संदर्भ में आपको विचार करना है। क्या साहब विषुवत रेखा पर अधिक व ध्रुवों के कम? नहीं साहब। केंद्र की ओर जाने पर कम होता है? हाँ साहब, केंद्र की ओर जाने पे भी कम होता है और ऊपर जाने पे भी कम होता है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। एक सदिश राशि में परमाणु और तथा दिशा दोनों होती है, परंतु आपको क्या बताना है, निम्न में से सदिश राशि है। सदिश कौन सा है? ऊर्जा अदिश है, कार्य भी अदिश है, गति भी अदिश है, विस्थापन आपका सदिश है। इसका भाई दूरी अदिश होता है, ध्यान रखना। ठीक है साहब, अगला जो क्वेश्चन है आपके लिए एक न्यूमेरिकल है, कर लें फटाफट। एक वस्तु ऊपर की ओर चौदह मीटर पर सेकंड की चाल से फेंका जाता है, ऊपर की तरफ 14 मीटर पर सेकंड से चल रहा है, वह 10 मीटर ऊंची उड़ी, ये जो ऊपर जा रहा है वो 10 मीटर जा रहा है।
उस बिंदु पर पहुंचने के लिए समय की गणना करना है। यहाँ पे वेलोसिटी क्या होगी, जीरो। यू आपको पता है, आपको चाहिए टी, डिस्टेंस आपको पता है, तो v बराबर u प्लस ए टी, ये भी आप लगा सकते हो, है ना, क्योंकि g आपको पता है, g आपको a क्या होगा, g होगा, तो उसे भी कर सकते हो। 14 है और g अपॉन में बटे में 2 लगा लीजिए तो 10 लगा ले तो 1.4 के आसपास आएगा, इससे कम है तो 1.4 से थोड़ा सा ज्यादा आएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा, 1.43 आ जाएगा। ठीक है, वायु में आर्द्रता निर्भर करती है, वायु की जो आर्द्रता है वो निर्भर करती है तापमान, मौसम और स्थान। आपको ध्यान रखना है, इन तीनों पे ही डिपेंड करती है। ठीक है सब, चले आगे। स्तनधारियों रक्त के रक्त में सबसे बड़ी कोशिका, स्तनधारियों के रक्त में पूछा गया है सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है, मोनोसाइट्स होती है। ठीक है सर, आप कभी भी सीबीसी कराते हो तो आपको एक मोनोसाइट आते हैं ना, है ना, तो वो सबसे बड़ी है। शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का, शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का ध्यान रखना समान त्वरण होता है। त्वरण क्या होता है, समान होता है। ठीक है साहब, सी। एक जीन और एक एंजाइम की अवधारणा किसने दी थी, वो दी थी बिडल और टाटम ने। ठीक है साहब, एंटीबायोटिक शब्द निम्न में से किसने दिया था, एंटीबायोटिक जो शब्द है वो किसने दिया था, ध्यान रखना ये शब्द देने वाले और कोई नहीं, सॉलमन वैक्समैन है, सॉलमन वैक्समैन ने दिया था। ठीक है साहब, मानव शरीर में काउपर ग्रंथि निम्नलिखित में से किसका भाग है, तो इसका जो राइट आंसर है वो ध्यान रखना ऑप्शन नंबर डी, जनन तंत्र। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन जैव उर्वरक के रूप में प्रयुक्त होते हैं, जैव उर्वरक के रूप में प्रयुक्त कौन से होते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है साहब, तीनों के तीनों ही होते हैं, है ना, पहला, दूसरा और तीसरा। ठीक है साहब, साइट्रोक्रोम, साइट्रोक्रोम किसमें सहायता करता है, जो साइट्रोक्रोम है वो सहायता किसमें करता है, ये साहब सहायता करता है इलेक्ट्रॉन के परिवहन में। सूची है, आप बताएं फटाफट। जनन ग्रंथि है, इसमें आ, कौन से, ये आपके पीयूष ग्रंथि है, क्या काम आती है, तो आपको देखिए साहब आराम से बना सकते हैं आप। पीयूष ग्रंथि का तो पता ही है, वृद्धि महती हार्मोन, वृद्धि हार्मोन है ये। ठीक है, अगर मैं जनन ग्रंथि का बात करूं तो ये प्रोजेस्टेरोन इससे रिलेटेड है। अग्नाशय से रिलेटेड मैं अगर बात करूं तो अग्नाशय से रिलेटेड आपको पता है इंसुलिन, बचा एड्रेनलिन, कॉर्टिसोन। ठीक है साहब, बना लीजिए अब आंसर अपना। निम्नलिखित में से किस विटामिन को हार्मोन माना जाता है, कौन सा विटामिन है जिसे हार्मोन भी माना जाता है, वो है विटामिन डी। दूध को पचाने के लिए आवश्यक एंजाइम कौन से साहब, रेनिन और लैक्टोज। मानव शरीर में कितने वर्ष की आयु में लुप्त हो जाते हैं, तो लगभग लगभग ये जो है ये आपके लुप्त हो जाते हैं। मानव शरीर में कितने वर्ष की आयु में लुप्त हो जाते हैं, ध्यान रखना साहब, इसका आंसर है आठ वर्ष। मानव शरीर में इंसुलिन का मुख्य कार्य क्या है, मुख्य कार्य साहब कुछ नहीं है, शर्करा के स्तर को नियंत्रित करना है, है ना।
सभी समस्थानिक तत्व एक ही तत्व के क्या होता है समस्थानिक में? समस्थानिक में और कुछ नहीं होता है साहब, आपका क्या होता है, एक ही परमाणु संख्या होती है और विभिन्न परमाणु द्रव्यमान होते हैं। समस्थानिक स्थान तो एक ही है तो परमाणु संख्या तो समान होगी और द्रव्यमान अलग अलग होगा। आगे देखिए, अगस्त विजमेन निम्नलिखित में से क्या प्रस्तावित किया था? उन्होंने प्रस्तावित किया था जनन द्रव्य का सिद्धांत। विटामिन कौन सा कार्य नहीं करते हैं? विटामिन साहब शरीर के अवयवों का निर्माण नहीं करते हैं। टाइफाइड के उपचार के लिए निम्न में से कौन सी औषधि दी जाती है? तो टाइफाइड के के लिए दी जाती है क्लोरोमन फेनी, फेनिकॉल। निम्न स्रोतों में से ऊर्जा विकिरण की बढ़ती हुई आपको सही क्रम आपको बनाना है, तो बनाएं आप सही क्रम फटाफट, आपको दो मिनट देता हूं, फटाफट सही क्रम बना लीजिए। तो साहब आपने बना लिया होगा, इसका जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर फोर्थ का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, फोर थ्री वन टू। ठीक है साहब, चलें अगला। कौन सी रक्त वाहिका साफ रक्त फेफड़ों से हृदय में ले जाती है? फेफड़ों से हृदय में ले जाने वाली साफ रक्त को वो है फुसफुस सीरा। ठीक है, चलिए टेस्ला निम्नलिखित में से किसकी इकाई है? टेस्ला निम्नलिखित में से किसकी इकाई है? तो ध्यान रखना टेस्ला साहब चुंबकीय तीव्रता की इकाई है। ठीक है साहब, चलें आगे, आगे चले। निम्नलिखित किरण युग्मों में से कौन सी प्रकृति में विद्युत चुंबकीय होती है? तो वो साफ हो जाएगा एक्स किरणें और गामा किरणें में विद्युत प्रकृति होती है। यदि एक व्यक्ति दो समतल दर्पण 60 डिग्री पे लगा लेता है और उसके अनंत पे खड़ा है, बीच में खड़ा हो गया, तो उसमें प्रतिबिंब कितने बनेंगे? तो आपको पता होना चाहिए कितने बनेंगे, पांच। कैसे साहब? फॉर्मूला होता है 360 sixty upon theta minus one. Theta कितना आ गया 60, तो ये कट के थे आ गया छह माइनस एक पांच आ गया। ठीक है साहब, ये मैंने शॉर्ट नोट्स में दिए हैं। फिर आपको बता रहा हूं, आप व्हाट्सएप कीजिएगा सत्तर एक सौ अड़तालीस इकतीस चार सौ तिरसठ, वहां मात्र ट्वेंटी रुपीज पे करके, ये तिरसठ है, तिरसठ है ना, थ्री है, इस पे व्हाट्सएप करके आप ले सकते हैं बहुत सारे बेहतरीन के शॉर्ट नोट्स। ट्वेंटी रुपीज आपको पे करने पड़ेंगे। क्या क्या मिलेगा इस पे आप जानकारी ले सकते हैं। टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या होती है, टर्नर सिंड्रोम में जो गुणसूत्रों की संख्या है वो एक कम पैंतालीस हो जाती है। ठीक है, सोडा वाटर क्या है? एक तरह का कोलाइडर है। ठीक है साहब, थ्रोम्बोसिस निम्नलिखित में क्या है? थ्रोम्बोसिस कुछ नहीं है, रक्त का सामान्य रूप में से बहने से रोकना, ठीक है, उसे थ्रोम्बोसिस कहते हैं। कोई पदार्थ जो स्वयं को परावर्तित किए बिना रासायनिक अभिक्रिया के दर को प्रभावित करने में समर्थ होता है उसे कहते हैं उत्प्रेरक। चलें साहब अगला क्वेश्चन दे। सल्फ्यूरिक एसिड के साथ मिश्रित होने पर लिटमस कौन सा रंग बनाएगा? तो आपको पता है लिटमस कौन सा बनाएगा, लाल रंग बना देगा। ठीक है साहब।
अगला देखिए, निम्नलिखित धातुओं पर विचार कीजिए, यूरेनियम से रेडियम और प्लेटोनियम। नाभिकीय शस्त्र बनाने में प्रयोग लेते हैं। नाभिकीय शस्त्र बनाने में कौन सा प्रयोग करते हैं? यूरेनियम करते हैं और प्लेटोनियम का भी करते हैं, रेडियम का नहीं करते। निम्नलिखित में से किसे लेसर का आविष्कारक मानते हैं? लेजर का जो लेसर का आविष्कारक है वो है मेमेन, है ना, थियोडोर मेमेन। विघटन नाभिक पदार्थों द्वारा कौन सी विद्युत चुंबकीय विकिरण उत्सर्जित की जाती है, है ना, तो वो की जाती है गामा किरणें। ठीक है साहब, चलें अगले क्वेश्चन में चलें, क्वेश्चन नंबर सत्रह। निम्नलिखित में से चलचित्र प्रक्षेपित का आविष्कारक किसने किया था? चलचित्र प्रक्षेपित का आविष्कारक और किसी ने नहीं, जे एल बेयर्ड ने किया था। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह पे, निम्नलिखित रंगों को बढ़ते हुए तरंग दैर्ध्य के आधार पर क्रमित कीजिए। आप विबग्यो वाला है, ये आपको आना चाहिए, मैं आपको डायरेक्ट सही सही आंसर बता देता हूँ, फटाफट बता देता हूँ। बैंगनी सबसे पहले, फिर अपना आ गया पीला, फिर नीला, सॉरी फिर पीला, फिर एक, यानी डी आंसर हो जाएगा। ठीक है सब, फटाफट आप बना लिखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटोजोआ द्वारा होने वाला रोग है? एकदम आसान है साहब, बी मलेरिया। ठीक है साहब, बी मलेरिया। कौन से तत्व को रासायनिक विज्ञान में आवारा तत्व की संज्ञा दी है? आवारा तत्व है हाइड्रोजन। फॉर्मलिन का 40%, किसका 40% विलयन है? ये मेथनॉल का 40% विलयन है। ऊंचाई पे उड़ने वाले हवाई जहाज में फाउंटेन पेन लिंक क्यों, सॉरी फाउंटेन पेन है वो लीक क्यों हो जाता है? उसका कारण क्या है साहब? उसका कारण है क्योंकि पेन के जो बाहर का वायुमंडलीय दाब कम होने के कारण, तो बाहर का कम हो गया तो अंदर वाला बाहर आ जाता है। जड़ता क्या है? जड़ता कुछ नहीं है साहब, वर्तमान स्थिति में परिवर्तन का विरोध है। अगर गति में है तो गति में रहेंगी, स्थिर है तो स्थिर में रहेंगी। ऑप्शन नंबर ए आ गया। जंग से बचाने के लिए लोहे व इस्पात पर कलाई चढ़ाने के लिए किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? किसकी कलाई चढ़ा देते हैं? दस्ते की कलाई चढ़ा देते हैं। पता है अगला साहब, पदार्थ, किसी पदार्थ को सापेक्ष घनत्व, किसी पदार्थ का सापेक्ष घनत्व, 25 का आंसर देखें, वो साहब उसका कुछ नहीं है, उसका पानी के अनु, इसका घनत्व का पानी के घनत्व से अनुपात है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है बताओ साहब। ये पहला आपके सामने है और अच्छा कई ऑप्शन है। कार्बनिक यौगिक में इथेनॉल एक अच्छा विलायक है, है ना, कार्बनिक यौगिक के लिए। तो 26 है साहब, इसमें देखना है कौन से सही है, तो ये तो सही है ही। इथेनॉल का कथना गलनांक पानी से कम होता है, ये भी सही है। इथेनॉल का उपयोग टिंचर आयोडीन में किया जाता है, ये भी सही है, तीनों ही सही है। ठीक है साहब, चलिए किस, अगर किसी परमाणु का परमाणु संख्या 10 है, द्रव्यमान संख्या 23 है, तो परमाणु में क्रमशः प्रोटॉन, प्रोटॉन तो कितने होंगे, 10 ही होंगे। न्यूट्रॉन क्या होंगे, 10, इसमें से घटा दो 13, 10 और 13, ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा 27 का। ठीक है साहब, चलिए ईएमआई का व्यवहार इनमें से किस पर निर्भर करता है? ईएमआई का जो व्यवहार है वो साफ करता है तरंग दैर्ध्य पर निर्भर। दो परागण बंद पुष्पों में होता है उसे क्या कहलाता है? वो साफ कहलाता है ऑप्शन नंबर ए क्लिस्टोगेमी। बीज विकसित होता है, बीज जो विकसित होता है वो ध्यान रखना कहाँ होता है विकसित, वो ध्यान रखना बीजांड में विकसित होता है। पीत ज्वर का स्थानांतरण होता है, पीत ज्वर का स्थानांतरण होता है किसके द्वारा? वो होता है मादा एडीज के द्वारा। सदाबहार पौधे वर्ष भर हरे रहते हैं, इसका कारण क्या है? इसका कारण है वर्ष भर नमी का उपलब्ध होना। लिनियस ने द्विनामकरण की विचारधारा सर्वप्रथम प्रकाशित की, बताओ किसमें प्रकाशित की थी? वो की थी ऑप्शन नंबर बी स्पीसीज प्लेनेटेरम में। ठीक है, तारपीन का तेल, जो तारपीन का तेल है कलर वलर में डालते हो आप, है ना, वो क्या होता है? वो कुछ नहीं होता साहब, तारपीन का जो तेल होता है वो होता है पाइनस से। ठीक है साहब, कहां से प्राप्त होता है? पाइनस से प्राप्त होता है। कवकों में संग्रहित भोज्य पदार्थ है, कवकों में जो संग्रहित भोज्य पदार्थ है वो है ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन। मूल विहीन फन कौन है? मूल विहीन फन इसमें से साहब सी है, साइला साल्विनिया। 0 डिग्री से 1 ग्राम बर्फ पूरी तरह से पिघलाने के लिए यांत्रिक कार्य कितना करना पड़ता है? आपको पता है, ये आपको आना चाहिए साहब, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसको पता होना चाहिए आपको कितना यांत्रिक कार्य करना पड़ेगा। तो आपको यांत्रिक कार्य करना पड़ेगा साहब, तो वो तो साहब उसके लेटेंट हीट के बराबर हो जाएगा। लेटेंट हीट कितने साहब? लेटेंट हीट 1 ग्राम ही है, उसको 0 डिग्री सेल्सियस की बर्फ है, बर्फ से पानी में बदल रही है, अवस्था परिवर्तन होता है तो लेटेंट यूज लेती है, तो कितनी होती है? 80 कैलोरी, तो 80 कैलोरी आंसर आ जाएगा, 80 आपका आंसर आ जाएगा। चलें साहब अगला चलें, 80 कैलोरी। बर्तन बनाने के लिए इस्तेमाल होने वाला जर्मन सिल्वर, जर्मन सिल्वर है जिसमें सिल्वर नहीं होता है, उसमें क्या होता है? तो उसमें होता है साहब, आपको मैंने एक छोटी सी क्लास लगाई थी, देख लेना, तांबा, जस्ता, निकल होता है। ठीक है साहब, ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर हो जाएगा। न्यूट्रोफिल और लिम्फोसाइट किससे उत्पन्न होते हैं? ये जो न्यूट्रोफिल है और लिम्फोसाइट है ये आपके पता है अस्थि मज्जा में उत्पन्न होते हैं। ठीक है साहब, ध्यान रखना। यदि 1 ग्राम द्रव्यमान की वस्तु को 1 न्यूटन बल के साथ छोड़ा जाता है तो वो गति करता है, है ना। तो आपको पता है force equal to M A होता है, एम एक है, ये भी एक है, तो कितना आ गया? तो क्या होगा? 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, सी आ जा आंसर आ जाएगा। अगला है <coughs> कौन सा कथन सही है?
एसिड स्वाद में खट्टे होते हैं, H प्लस आयन उत्पन्न करता है, सही है, स्वाद में कड़े होते हैं, OH माइनस, दोनों ही सही है, ठीक है साहब, फटाफट करें। रक्त द्वारा ऑक्सीजन का संचार किसकी सहायता से होता है? तो ऑक्सीजन का संचार हीमोग्लोबिन सहायता से होता है। निम्न में से कौन सा सम्मोहक द्रव है? तो आपको ध्यान रखना है सम्मोहक द्रव ये कौन सा है साहब? अपने ये है ल्यूमिनल, ठीक है साहब, ल्यूमिनल को सम्मोहक द्रव भी कहते हैं। वृद्ध महिलाओं में ऑस्टियोपोरोसिस मुख्य रूप से पाया जाता है, किसकी कमी के कारण होता है? ये ध्यान रखना साहब, कमी होती है किसकी? कैल्शियम की कमी के कारण, ठीक है। फटाफट चले, किसकी कमी से मेरास्कर, मेरास्मस और कोशियों को बीमारी होती है? किसकी कमी होगी तो ये दो बीमारियां होंगी आपकी प्रोटीन की कमी से, ठीक है साहब। इनमें से कौन सा रोग मस्को यानी मच्छरों के वहन से नहीं होता है? मच्छरों के द्वारा नहीं होने वाला जो रोग है वो है अपना डेंगू, चिकनगुनिया, ये तो होते ही है, पीत ज्वर, लोटोस्पोरोसिस ये नहीं होता साहब। वी आकार के गुणसूत्र में होते हैं, वी आकार के गुणसूत्र में क्या होता है? वो साहब होता है मेटास्टेनिक, ठीक है साहब। निम्नलिखित में से कोशिका भित्ति नहीं होती है, कोशिका भित्ति किसमें नहीं होती है? इनमें से कोई नहीं, सब में इसमें कोशिका भित्ति होती है। चलिए, यदि कण रेखिक संवेग दुगना कर दिया जाए तो गतिज ऊर्जा क्या होती है? अब ये आपको आंसर देना है, है ना। एनर्जी होती है वो पी स्क्वायर के समानुपाती हो जाती है, है ना, पी स्क्वायर के समानुपाती होती है। अगर रेखिक दुगना कर दी तो ये कितनी हो जाएंगी? चार गुना, दो का स्क्वायर चार गुना। तो ये आपके हमने लगभग क्वेश्चन करा दिए हैं डेढ़ सौ। आई होप आपको पसंद आएंगे ये क्लास। क्लास अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना, आपके लाइक हमें प्रोत्साहन देते हैं। जल्द ही नए चैप्टर की जो नई है वो आपके लिए लाएंगे। तब तक के लिए इन क्वेश्चंस का अगर चाहिए पीडीएफ तो व्हाट्सएप कीजिएगा सत्तर एक अड़तालीस इकतीस चार सौ तिरसठ। यहाँ पे आपको बेहतरीन शॉर्ट नोट्स मिलेंगे, ट्वेंटी रुपीज आपको पे करना पड़ेगा। वन फिफ्टी थी फीस, हमने कम करके ट्वेंटी कर दी। तो अब होप आपको क्लास अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट क्लास अगले घंटे में स्टार्ट होगी, देखिए दस पंद्रह मिनट का गैप है, आराम से पानी वानी पीजिए और इसके बाद स्टार्ट करते हैं, है ना। जय हिंद, जय भारत।